दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपके प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका जियो न्यूज में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों
किसानों की आमदनी डबल करने के लिए मोदी सरकार का नया प्लान, इन नियमों में मिलेगी ढील। जी हां दोस्तों, मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल के पहले दिन से ही मोदी सरकार किसानों के हित में लगातार कदम उठा रही है। आपको बता दें कि सीएनबीसी आवाज में मिली जानकारी के मुताबिक किसानों की आय बढ़ाने के लिए नीति आयोग ने कंज्यूमर अफेयर मंत्रालय से एसोसिएशन कमोडिटी एक्ट में ढील देने की मांग की है। नीति आयोग के मुताबिक कड़े कानून के चलते ट्रेड्स स्टॉक नहीं रखना चाहते हैं। ऐसे में किसानों को उनकी उपज का सही दाम नहीं मिल पा रहा था। अगर इस कानून में ढील दी जाती है तो किसानों की आमदनी पर इसका सीधा असर होगा। आपको बता दें कि कैबिनेट की पहली बैठक में किसानों को लेकर के दो फैसले हो चुके हैं प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा। पहला फैसला है कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत अब सभी किसानों को सालाना छह हजार रुपए मिलेंगे और वहीं जो दूसरा फैसला है इसके तहत किसानों के लिए पेंशन योजना का भी ऐलान किया गया है। आपको बता दें कि नीति आयोग के कंज्यूमर अफेयर मंत्रालय से एसोसिएशन कमोडिटी एक्ट के बदलाने की मांग के लेकर के कड़े कानून के चलते ट्रेड्स भंडार नहीं करना चाहते हैं। ऐसे में किसानों को उनकी उपज का सही दाम नहीं मिल पा रहा था। एसोसिएशन कमोडिटी एक्ट के तहत सरकार किसी भी वस्तु का मात्र और दाम तय कर सकती है। सरकार किसी व्यापारी को कम दाम पर बेचने के लिए मजबूर कर सकती है। साथ ही एक्ट में व्यापारी के लिए सजा का भी प्रावधान किया गया है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर, 103 आतंकवादियों का सफाया हुआ है इस साल। 1170 बार पाकिस्तान ने किया है सीज फायर का उल्लंघन। जी हां दोस्तों, इस साल यानी 2019 में सुरक्षा बलों ने जम्मू कश्मीर में अब तक कुल 103 आतंकवादियों का सफाया कर दिया है। आपको बता दें कि 2018 में पूरे वर्ष के दौरान जम्मू कश्मीर में दो सौ चौवन आतंकवादी खत्म किए गए हैं। इस साल पाकिस्तान की तरफ से सीज फायर का उल्लंघन का मामला भी ज्यादा बढ़ा है। सूत्रों के मुताबिक 2019 में 6 जून तक पाकिस्तान की तरफ से कुल 1170 बार सीज फायर का उल्लंघन किया गया है, जबकि 2018 में पूरे वर्ष के दौरान पाकिस्तान ने सोलह बार सीज फायर का उल्लंघन किया है। इस साल जो आतंकवादी खत्म किए गए उसमें से 25 आतंकवादियों का खात्मा बीते रमजान महीने से कुछ दिन पहले ही हुआ है। मरने वाले आतंकवादियों में अंसार गजल उल हिंद का जाकिर मसूद भी शामिल है, जिसे सुरक्षा बलों ने दक्षिण कश्मीर के त्राल में 24 घंटे की झड़प के बाद उसे खत्म किया था। आतंकी गतिविधियों रमजान के बाद भी यानी 6 से 7 जून के दौरान सुरक्षा बलों के घाटी में चार आतंकवादी भी खत्म कर दिए हैं। ये चारों आतंकवादी पुलवामा जिले में खत्म किए गए हैं। एक आतंकवादी गुरुवार रात को ही खत्म किया गया था, जबकि बाकी तीनों को शुक्रवार तड़के मार दिया गया है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर आईसीसी वर्ल्ड कप 2019 से धोनी के ग्लव्स विवाद पर सीओए चीफ विनोद राय का बड़ा बयान, बना रहेगा बलिदान बैच। जी हां दोस्तों, इंग्लैंड और वेल्स में टीम इंडिया जहां एक ओर मिशन विश्व कप की तैयारी करने के लिए सब कुछ न्यौछावर करने पर लगी हुई है, वहीं टीम इंडिया के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी के ग्लव्स में पैरा कमांडो की खास चिन्ह के लिए बलिदान बैच को लेकर के मामला तूल पकड़ता जा रहा है। इसी बीच बीसीसीआई के सीओए चीफ विनोद राय ने बड़ा बयान दे दिया है। उन्होंने कहा है कि धोनी अपने ग्लव्स से बलिदान बैच नहीं हटाएंगे। जी हां दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद यानी आईसीसी के नियम साफ है कि उपकरण और कपड़ा नियामक इस बात की अनुमति नहीं देता है कि किसी चीज का अंतर्राष्ट्रीय मैच के दौरान राजनीतिक, धार्मिक या नक्सलीय संदेश देने के लिए हो। आपको बता दें कि जिस तरीके से बीसीसीआई ने यह साफ कर दिया है और उन्होंने कह दिया है कि हमने बीसीसीआई की तरफ से आईसीसी के लिए जो सूचना भेजी है कि धोनी के ग्लव्स में जो चिन्ह है उसकी किसी व्यापारिक और धर्म के संकेत का कोई लेना देना नहीं है। जैसा कि सब जानते हैं कि इसकी अनुमति जल्द ही मिल जाएगी। जी हां दोस्तों, इसका मतलब यह हुआ कि धोनी के विकेट कीपिंग के लिए इंडियन पैरा स्पेशल फोर्सेस से संबंधित कुछ नहीं है, वो सिर्फ आईसीसी के कानून के अंतर्गत आरोपी नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि धोनी अपने ग्लोब से उस पैरा कमांडो के जो चिन्ह है उसको नहीं हटाएंगे। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है अयोध्या में जन भावना के मुताबिक भव्य राम मंदिर का निर्माण होगा। जी हाँ दोस्तों, अयोध्या में भगवान राम की लकड़ी की बनी मूर्ति का अनावरण करने के बाद सभा को संबोधित करते हुए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बहुत बड़ा बयान दे दिया है। उन्होंने कहा है कि अयोध्या में जन भावना को ध्यान में रखते हुए ही भव्य राम मंदिर का निर्माण होगा। उन्होंने कहा है कि दुनिया के सामने मानवता के कल्याण का मार्ग भारत से ही प्रशस्त होगा। दुनिया में करुणा और मैत्री का संदेश भारत ने ही दिया है। यही वजह है कि आज पूरी दुनिया को भारत की ओर देखना पड़ा है। उन्होंने कहा है कि सशक्त, संपन्न और समृद्धशाली राष्ट्र की शक्ति ही सौहार्द की बात कर सकता है। पिछले पांच वर्षों में प्रधानमंत्री narendra modi के नेतृत्व में जिस गति से विकास किया है उसे पूरी दुनिया में हिंदुस्तान की साख बढ़ी है। इलाहाबाद में संपन्न कुंभ मेले की सफलता का भी जिक्र करते हुए उन्होंने कहा है कि पहली बार ऐसा हुआ है जिसमें यूनेस्को ने कुंभ की सांस्कृतिक उत्सव की मान्यता दी है। पहला कुंभ ऐसा है जिसमें पूरी दुनिया के कई देशों ने इसमें भागीदार लिया था।
जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है आयुष्मान भारत योजना को लेकर के अरविंद केजरीवाल ने लिखा केंद्र सरकार को खत, बोले योजना लागू होने से होगा दिल्ली वासियों का नुकसान। जी हाँ दोस्तों, राजधानी नई दिल्ली में अरविंद केजरीवाल सरकार ने आयुष्मान भारत योजना लागू नहीं की है, जिस वजह से केंद्र और दिल्ली सरकार के बीच जंग जारी है। अब अरविंद केजरीवाल ने केंद्र सरकार के स्वास्थ्य एवं परिवहन कल्याण मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन को पत्र लिख करके कहा है कि अगर राजधानी दिल्ली में स्वास्थ्य योजना बंद करके आयुष्मान भारत योजना लागू की गई तो लाखों दिल्ली वासियों का भारी नुकसान होगा। उन्होंने एक पत्र में लिखा है कि केंद्र सरकार की आयुष्मान भारत योजना से दिल्ली की लगभग दस फीसदी से भी कम आबादी को लाभ मिलेगा, जबकि दिल्ली सरकार की स्वास्थ्य योजना का लाभ दिल्ली का हर व्यक्ति उठा सकता है।
केजरीवाल ने पत्र में कहा है कि आयुष्मान भारत योजना के तहत लाभार्थी को केवल पांच लाख रुपए तक का इलाज हो सकता है। वहीं दिल्ली सरकार की स्वास्थ्य योजना के तहत लाभार्थी का इलाज का पूरा खर्च वहन करेगी सरकार, चाहे वो तीस लाख रुपए क्यों न हो। केजरीवाल ने दावा किया है कि दिल्ली सरकार की स्वास्थ्य योजना के तहत इलाज के खर्च में कोई सीमा नहीं होगी। उन्होंने कहा है कि दिल्ली के सटे यूपी और हरियाणा केंद्र सरकार के यह आयुष्मान भारत योजना लागू की है, फिर भी दोनों राज्यों में लाखों मरीज दिल्ली सरकार के अस्पताल में ही इलाज करवाते हैं, जबकि दिल्ली का शायद कोई भी नागरिक इन राज्यों में जाता हो।